नमस्कार, Jyoti Bharti khana khazana में आपका स्वागत है। फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। बारिश का मौसम आ गया है और कुछ ना कुछ चटपटा सा तला फला खाने का मन करता है, तो बस वही रेसिपी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और एक चम्मच ऑयल में हम यहाँ पर जो है बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी बड़े बनाकर तैयार करेंगे साबुत हरी मूंग की दाल से। तो ये बनाना इतना आसान है और मात्र आपको छः से सात मिनट में आप इसे फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं, कोई टाइम नहीं लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। तो ये मैं रात का टाइम है और रात के टाइम में मैं यहाँ पर आधी कटोरी जो साबुत हरी मूंग की दाल है उसे मैंने भिगो कर रख दिया था। तो बस देखिए रात भर ये अच्छे से सोख हो चुकी है और दाल बहुत अच्छे से गल गई है। तो चलते हैं इसका अब हम पानी निकाल देते हैं। आज हमने जो आधी कटोरी दाल भिगोई थी इससे हम पूरे के बड़े नहीं बनाएंगे, इसके केवल आधी दाल से हम बड़े बनाकर तैयार करेंगे और आप इसे आठ से दस बड़े आराम से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। मैंने यहाँ पर इसका पानी निकाल दिया है। उसके बाद एक मिक्सी जार के अंदर हम आधी दाल को ट्रांसफ़र कर देंगे और इसमें मैंने डाल दी है तीन चार लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक के टुकड़े को हमने इसमें काट के डाल दिया है। और इसे और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच सोक मतलब भीगी हुई मूंगफली। तो ये भी मैंने थोड़ी सी गला दी थी तो वही मूंगफली मैंने इसमें डाल दी है। इससे हमारा जो वड़ा है वो बहुत ही हेल्दी बनने वाला है। तो देखिए मैंने इसे दरदरा सा पीस लिया है और हम इसे एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाएंगे क्योंकि आज के वड़े जो हम बनाने वाले हैं केवल आप दाल को दो से तीन बार चर्न करिए, मतलब अच्छे से मिक्सी ग्राइंडर को आपको नहीं चलाना है, दो तीन बार आप घुमाएंगे तो दरदरी सी दाल जो है एकदम तैयार हो जाएगी। तो ये लीजिए अब हम चलते हैं, अब इसे एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे क्योंकि इसी में हम सारे स्पाइसेस मिलाने वाले हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी टेस्टी Breakfast है और मात्र एक से दो चम्मच में आप इसे फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने डाल दी है एक चौथाई चम्मच कुटी हुई हरी मिर्ची, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अनुसार। और एक मीडियम साइज के प्याज को चॉप करके रखा था वो ऐड कर दिया है। कटा हुआ हरा धनिया, यहाँ पे एक चम्मच मैं डाल रही हूँ कसूरी मेथी। अगर आपके पास फ्रेश ताज़ी मेथी है तो आप वो डालेंगे तो इससे वो बड़े का स्वाद है और भी अच्छा आएगा, लेकिन अभी ताज़ी मेथी नहीं मिल पाती है तो हमने यही डाली है। और इसको और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल बनाने के लिए मूंग की दाल में अगर हम थोड़ी सी हींग डाल देते तो और भी टेस्ट बढ़ जाता है। तो एक चौथाई चम्मच हींग, एक चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें वाइट तिल, सफ़ेद तिल, आधी चम्मच हमने डाला है जीरा और अब हम इसमें डाल दिए थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और स्वाद अनुसार नमक। तो बस आप सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ पर देखिए चम्मच से ये आसानी से अच्छे से मिक्स हो गया है। अगर आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद की आप हेल्दी वेजिटेबल भी ऐड कर सकती हैं, लेकिन फ्लेवर थोड़ा सा चेंज हो जाता है, इसलिए हम केवल यहाँ पे मूंग की दाल के ही बड़े बनाएंगे। तो यहाँ पर गैस पर रख रख दिया है मैंने तवा, नॉन स्टिक तवा, और उसमें थोड़ा सा पानी डालकर हमने एक किचन नैपकिन से अच्छे से पोंछ दिया है। और इसमें मैंने डाल दिया है दो चम्मच ऑयल। केवल इस दो चम्मच ऑयल में ही हम यहाँ पर बड़े बनाकर तैयार करेंगे। और हाथ में लगा लिया है मैंने थोड़ा सा ऑयल। ऑयल लगाने के बाद हम छोटा सा एक पेड़ा लेंगे हाथ में और अच्छे से इसे गोल घुमाते हुए एक छोटा सा टिक्की का शेप दे देंगे, क्योंकि बड़े जो होते हैं वो इसी शेप में होते हैं। अगर आप चाहें तो आप इसे डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे हेल्दी बना रही हूँ और ये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो इसलिए हमने यहाँ पर केवल दो चम्मच ऑयल में ही इसे तैयार किया है और ये बनने के बाद बहुत ही टेस्टी होते हैं। जब आप इसे रोस्ट करने जाएंगे ना तो इसमें आपकी जो मसाले हमने डाले हैं उससे किचन में इतनी प्यारी महक आती है, खाए बगैर रुके नहीं जाता है। तो ये लीजिए, मैंने सारे बड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं और इसमें हमारे टोटल आठ बड़े बनकर तैयार हुए हैं। तो सात हमारे प्लेट में है और एक का हमारे पास मिश्रण बच गया है बाउल में, तो मैं इसे भी बना लूँगी। और चलते हैं, यहाँ पर तवा भी गर्म हो चुका है, हमने गैस की फ्लेम लो रखी है और मैंने इसको और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए डाल दिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रेड कर दिया है, जो वाइट तिल होता है, सफ़ेद तिल, वो हमने स्प्रेड कर दिया है। और सारी जो हमने बड़े बनाकर तैयार किए हैं उसे अच्छे से तवे पर रख देंगे। बहुत ही आराम से हम इसे रखेंगे। तो ये लीजिए, हमने बड़े सारे रख दिए हैं तवे के ऊपर और अब हम इसे लो फ्लेम पर इसे ही फ्राई होने देंगे। तो बस दो से तीन मिनट लगा है, उसके बाद हम इसे पलट देंगे, फ्लिप करेंगे तो आप देखेंगे बहुत ही प्यारा कलर आया है, बहुत ही क्रिस्पी हो गए हैं एक तरफ से और मात्र दो से तीन मिनट में ही ये बहुत जल्दी पककर तैयार हो जाते हैं। और अगर आप इसे हाथ से भी उठाकर पलटेंगे तो भी आपका हाथ नहीं जलेगा। इसकी खास बात यह है, मतलब आप अगर डीप फ्राई करेंगे तो आप बिल्कुल इसे नहीं पकड़ सकते, लेकिन आपने एक चम्मच ऑयल में इसे फ्राई किया है तो ये जो हमारे वड़े हैं ना वो हमारे हाथ को बिल्कुल भी नहीं जलाते। हाथ से भी आप इसे आसानी से पलट सकते हैं। तो मैंने सारे वड़ों को फ्लिप कर दिया है, इसको साइड से चेंज कर दिया ताकि दूसरी तरफ से भी अच्छे से रोस्ट हो जाए, अच्छे से सीख जाए। तो ये लीजिए, अब मैं इसे हाथ से ही डायरेक्ट पलट कर देख रही हूँ। ये बिल्कुल भी गर्म नहीं लगते हैं, बहुत ही लाइट हल्का सा गर्म लगता है हाथ में, लेकिन आप इसे आसानी से पलट सकते हैं। तो ये लीजिए, हमारे मज़ेदार क्रिस्पी से वड़े बनकर तैयार हो चुके हैं और बहुत ही टेस्टी हेल्दी हमारा Breakfast, लंच, डिनर के लिए आप इसे तैयार कर सकते हैं। और घर पर रखे सामान से हमने इसे तैयार किया है, बाहर से हमने कुछ भी सामान नहीं लिया है। तो ये लीजिए, मज़ेदार सी डिश तैयार है। आप इसे टमाटो सॉस, हरी चटनी के साथ या ऐसे ही खाएंगे तो भी आपको किसी भी चटनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये इतना फ्लेवरफुल है, इतना टेस्टी और हेल्दी है। आप इसे अगर खाएंगे तो इससे आपको हाई प्रोटीन, फाइबर सारी चीज़ें मिलेगी। तो ये लीजिए, मैंने अब इसे सर्व कर दिया, एक प्लेटिंग कर दी है इसकी अच्छे से और इसे सर्व कर रही हूँ मैं टमाटो सॉस के साथ। जब मैंने अपने हस्बैंड को इसे सर्व किया तो उन्होंने दो की जगह तीन खाया इसे, मतलब उन्हें इतना ज़्यादा पसंद आया। तो मैं नेक्स्ट टाइम ज़रूर इसे बनाने वाली हूँ। तो आपको अगर ये रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह की नई नई रेसिपी आने पर सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। इस बारिश के मौसम में आप इसे ज़रूर बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।